वाह कितने प्यारे प्यारे कबूतर चावल खाने के लिए हैं कबूतर छोटे छोटे बड़े बड़े और ये उड़ गए हलो फ्रेंड्स गुट मॉर्निंग सोलन में बहुत ठंड है यार और मैं जा रहा हूं ऑफिस की तरफ और साथ में आमले और खटे भी लेकर जा रहा हूं ताकि बीच में फ्रेंड का घर भी पड़ता है तो उसे भी दे दूंगा ये देखिए मेरी बाइक की सीट का हाल ये देखो पूरी मतलब बरफ जम्मी पड़ी है यार बरफ इतनी ठंड है यार सोलन में ओ माइग गाड अब मैं जा रहा हूं फ्रेंड को सावान देने के लिए अरो सुलन में सुबेह-सुबेह कितने बुरे हाल थे ठंड से बुरेher हाल ओर ये पहाड़ी ही गटावी फिलक्त कर दिय यह इससे आ इसा यार कि परेभी ओओ न्यूटल होगी बाइक न्यूटल होगी बाबुजी और यह सामने करोल का टिपा यहां से सिदे शॉटकट में पहुंचेंगे वाओ यार पैरोट वाओ अती उत्तम यार इतने मोटे मोटे गलाउद पहनने होए मैंने ना और उन में से भी यार हाथ बिल्कुल ही ठंडे हो गयार ओ धूप आई वावा धूप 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 जादू बनना पड़ेगा अब तो जादू यासे जादू होते है ना धूप को देखके दूप ये दूप और ये पहुंच गया मैं में रोड में सुबह सुबह जादा ट्रैफिक नहीं होता यार सोलंग में अभी हम बाइपास दोरी द्वाल में है और बसीज की भरमार देखिये एक दो तीन चार पांचे और ये पंजाब रोड वेज की बस ये फिमाचल रोड वेज की बस लॉट की बसे फुल-on तयारी में है इस टाइम जाने के लिए यहां कल चलान हो रहे थयार दोरी द्वाल में तो फ्रेंड जब मैं जा रहा हूं वापिस सामान देने के बाद यह आप सामने देख सकते हैं ट्रेंड जा रही है यह देखिए फिर्ण्स यह देखिए फिर्ण्स और यह देखिए नहाय वालोंने कित्रा प्यारा पहाड बना दिया यहां अब हम यहां से लेंगे राइट टार्म यहां से कटेंगे हम मेन मार्केट की तरह और आगे पैरागॉन होटेल है वहां से शॉटकट है निचे वो और हम लगाते हैं यहां बाइक क्या बात है नमस्कार अब बढ़िया घर में काम करके आए ठीक है तो फ्रेंड्स कल की पाटी की तैयारी हो रही है और मतर कितने प्यारे प्यारे दिख रहे हैं मटर और ये बंदे हमारे लगे हैं मटर काटने के लिए फोर्में जी तरीका सिखा रहे हैं कि कैसे मटर निकालने हैं और कैसे इनका दाना बिलकुल अलग अलग निकालना है फोर्में जी समझा दिया आपने समझा दिया बंदे को कैसे निकालन निकालना दाना जी जी बिलकुल और नेगी साब जी आपको पता चल गया पता चल गया जी कैसे निकालना दाना ये हमारे नेगी साब जी है ये हमारे जैलवान साब जी है ये हमारे फोर्में जी है ये हमारे दिवाकर साब जी है और ये हमारे ठाकुर साब ठाकुर साब के क्या बात है कल की पाठी की तैयारी हो रही है और जैलवान जी मुझ को डाल रहे हैं सारे मटर चल जल गे अब यह मटर कट चुके हैं अब हम इनको कल उबा लेंगे और यह कद्दू का मिठा बनेगा इसलिए कद्दू ले आए हैं कल की दहाम निए फर मिनजी तेसनी अब में रॉमका तरवाजा लगने जा रही है और मिष्टि साब मास्क लगा के बढंव दिया तुर नो प्रवज्जा लगाने की त्यारी में हैं, आज हम शिफ्ट कर जाएंगे यहां के लिए, अब डोर लगके प्लीड हो चुका है, तो अब हम शिफ्ट कर रहे हैं अपने कमरे के लिए, फाइनली, और इस कमरे में हम पार्ट टाइम के लिए शिफ्ट हो थे, अपने बिक्की भा अब सामान ला रहे हैं यार अभी डोर रहे हैं, धूली-धूल बैठ गी यार पूरा उपर उपर तो धूली धूल थी, अधर उद्धर आरे पर तो अंखों में बिचलीगी धूल, करते हैं अब, कर रहे हैं, आऔर फाइनली फ्रेंड्स अब रूम में सामान आ चुका है सा अब हम थोड़े फ्रीव अब हम खाना मनाएंगे फिर उसके बाद सारी प्रक्रिया शुरू होगी तो ठीके फ्रेंड्स आज का ब्लोग यहीं तक अब मिलेंगे कल मिलते हैं थक यार बहुत ज्यादा सामान पूरा धोया यहां के लिए फिर अब थक चुके हम पूरी तरह से अभी देखिए सामान बिखरा पड़ा हुआ यार अभी सारा सामान बिखरा है अभी भी यार चलो ठीके फ्रेंड्स बाबाई टेक यार